एक व्यक्ति जो दिन भर मेहनत मजदूरी का काम करता है, शाम के वक्त जब अपने घर पे पहुंचता है, खाना वाना खाकर सो जाता है। लेकिन ठीक रात्रि के करीब 12 बजे के आसपास पुलिस को फ़ोन करता है और कहता है कि साहब मैंने दो लोगों की हत्या कर दिया है। पुलिस जब इस केस की छानबीन करना शुरू करती है तो एक ऐसा सच्चाई सामने निकल कर आता है जिसे सुनने के बाद हर कोई हैरान रह जाता है। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूँ, दरअसल ये घटना है uttarpradesh की। uttarpradesh का एक ज़िला पड़ता है auraiya और इसी auraiya का एक थाना पड़ता है सहायल। सहायल थाने के अंतर्गत एक गांव आता है नंदपुरा और इसी नंदपुरा गांव का रहने वाला शोभाराज दोहरे। शोभाराज जिसकी उम्र है लगभग 36 साल के आसपास। शोभाराम की पत्नी का नाम है रागिनी। शोभाराम के टोटल तीन बच्चे हैं जिसमें दो बेटियां और एक बेटा। शोभाराम जो राजमिस्त्री का काम करता है, थोड़े बहुत पैसे कमाता है और बड़ी मुश्किल से अपने परिवार के साथ गुजारा करता है। बात कर रहा हूँ मैं 14 जून 2023 के रात्रि के करीब 12 बजे के आसपास। दरअसल शोभाराम पुलिस को फ़ोन करता है और कहता है कि साहब मैंने दो लोगों की हत्या कर दिया है और दोनों की डेड बॉडी मेरे घर पे ही पड़ा है। शोभाराम जैसी इस तरह की बातें पुलिस वालों से कहता है, पुलिस काफ़ी तेज़ी से हरकत में आती है और तुरंत ही अपने टीम के साथ उसी रात को ही शोभाराम के घर पे पहुंच जाती है। शोभाराम पुलिस वालों को लेकर के अपने घर के छत पे जाता है। पुलिस जब छत पे पहुंचती है तो देखती है कि छत पे ही दो लोगों का डेड बॉडी पड़ा है जो नग्न अवस्था में था, जिसमें एक महिला थी और एक पुरुष। पुलिस जब दोनों डेड बॉडी के बारे में शोभाराम से पूछताछ करती है तो शोभाराम कहता है कि साहब मरने वाली महिला कोई और नहीं बल्कि मेरी ही पत्नी रागिनी है और ये लड़का जिसका नाम है रिंकू, जो मेरे ही गांव का रहने वाला है। रिंकू जिसकी उम्र है लगभग 22 साल के आसपास। इधर पुलिस जब अपने टीम के साथ नंदपुरा गांव में पहुंचती है, इस बात की जानकारी गांव के लोगों को मालूम चल जाता है। गांव के लोग जब शोभाराम के घर पे पहुंचते हैं तो गांव के लोगों को मालूम चल जाता है कि दरअसल शोभाराम ने रिंकू यादव की हत्या कर दिया है। जैसे इस बात की जानकारी रिंकू की मां मीना देवी को मालूम चलता है, वो भी शोभाराम के घर पे पहुंचती है और जब अपने बेटे की डेड बॉडी को देखती है, चीख चीख करके रोने लगती है। इस बात की जानकारी जब यादव जाति समुदाय के लोगों को मालूम चलता है तो लोगों के अंदर भी गुस्सा फूट फूट करके बाहर निकलने लगता है। लोग एक ही जवाब देते हैं कि शोभाराम एक नीच जाति का आदमी है और नीच जाति का आदमी होकर हमारे जाति समुदाय का एक जवान लड़के की हत्या कैसे कर दिया।
लोगों का गुस्सा देख करके पुलिस भी समझ जाती है, इसीलिए पुलिस तुरंत ही वहाँ पे काफ़ी फोर्स बुला लेती है और तब जाकर के रागिनी और रिंकू की डेड बॉडी को अपने कब्जे में लेती है और उसे पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। साथ ही साथ शोभाराम को भी अपने कस्टडी में लेकर थाने में पहुंच जाती है और फिर शोभाराम से दोनों की हत्या के बारे में पूछताछ करती है। शोभाराम जब इन दोनों की हत्या की पूरी कहानी बताता है तो वाकई में इसे सुनने के बाद हर कोई सोचने और समझने पे मजबूर हो जाता है कि आखिरकार इसमें गलती थी किसकी। दरअसल इस कहानी की शुरुआत होती है साल 2012 में। रागिनी, जिसके पिता का नाम है राजा राम दोहरे। राजा राम जो kanpur के रसूलाबाद थाने के अंतर्गत सकरगढ़ा गांव का रहने वाला है। राजा राम की पत्नी का नाम है सरला देवी। राजा राम के टोटल तीन बेटियां हैं, जिसमें अपनी दो बेटियों की शादी कर चुका है। सबसे छोटी बेटी है रागिनी। रागिनी जो देखने में बेहद ही खूबसूरत। रागिनी जैसे ही जवानी के दहलीज पे कदम रखती है, राजा राम अपनी बेटी की शादी कराने के लिए एक लड़के का तलाश करना शुरू कर देता है और बहुत जल्द राजा राम की ये तलाश भी पूरी हो जाती है और उसे नंदपुरा गांव का रहने वाला शोभाराम मिल जाता है। शोभाराम के पिता का नाम है जगदीश दोहरे, माँ का नाम है ममता देवी। जगदीश के भी टोटल तीन बच्चे हैं, जिसमें दो बेटियां और एक बेटा। जगदीश भी अपनी दोनों बच्चियों की शादी कर चुका है, लेकिन जगदीश की पत्नी बहुत साल पहले ही इस दुनिया को छोड़ के जा चुकी है। इधर राजा राम को जैसे ही शोभाराम पसंद आ जाता है, साल 2012 में राजा राम अपनी बेटी रागिनी की शादी शोभाराम से कर देता है। रागिनी जब शोभाराम से शादी कर अपने ससुराल में पहुंचती है तो अपने साथ में कई तरह के सपने भी लेकर आती है, लेकिन रागिनी ने जैसे अपने सपनों का राजकुमार सोचा था, दरअसल शोभाराम वैसा नहीं था, बल्कि शोभाराम देखने में जो बेहद ही दुबला पतला ही नहीं था, बल्कि रंग से भी सांवला था। साथ ही साथ राजमिस्त्री का काम करता था। रागिनी जब अपने पति को देखती, अपने पति को पाकर खुश नहीं होती है। जैसे तैसे कुछ महीने का समय गुजारती है, लेकिन रागिनी जब पहली बार अपने मायके में जाती है, अपनी माँ से काफ़ी झगड़ती है। कहती है कि तुम लोगों ने मेरे कैसा लड़के से शादी कर दिया है, मेरी दोनों दीदियों की जो शादी हुई है, मेरे दोनों जीजा बेहद ही हैंडसम है। रागिनी अपने माँ से कहती है कि मैं वापस अपने ससुराल नहीं जाऊंगी। उसकी माँ उसे समझाते हुए कहती है कि शोभाराम में कोई कमी नहीं है, ना तो वो दारू शराब पीता है और ना ही जुआ खेलता है। जब कुछ दिन अपने पति के साथ रहोगी वो भी तुम्हें पसंद आने लगेगा। लेकिन रागिनी अपनी माँ की बात मानने के लिए तैयार नहीं होती है, इसीलिए रागिनी की माँ उसे काफ़ी दबाव देते हुए वापस उसे ससुराल भेज देती है। रागिनी वापस अपने ससुराल में तो आ जाती है, लेकिन इसके बावजूद भी अपने पति को पसंद नहीं करती है और जैसे तैसे अपने पति के साथ समय काटने लगती है।
जब कुछ साल का समय गुजरता है, शोभाराम के दो बच्चे भी हो जाते हैं, जिसमें एक बेटा और एक बेटी। शोभाराम जो राजमिस्त्री का तो काम करता ही है, लेकिन अपनी पत्नी से बेइंतहा मोहब्बत करता है। घटना से ठीक लगभग दो साल पहले शोभाराम के घर में पंखा खराब हो जाता है। रागिनी अपने पति से कहती है कि पंखा ठीक करा दो, क्योंकि बच्चे गर्मी में सो नहीं पा रहे हैं। शोभाराम उससे कहता है कि मेरे ही गांव का एक लड़का है जो इलेक्ट्रीशियन का काम करता है, जिसका नाम है रिंकू। शोभाराम कहता है कि मैं जाकर के रिंकू को घर पे भेज देता हूँ, वो आकर के पंखा ठीक कर जाएगा। शोभाराम जब अपने काम के लिए जाता है, रास्ते में अपने ही गांव का रहने वाला रिंकू से बोल जाता है कि जा कर के मेरे घर पे पंखा ठीक कर देना। रिंकू जिसके पिता का नाम है ललन यादव, माँ का नाम है मीना देवी। रिंकू जो अपने ही इलाके में इलेक्ट्रीशियन का काम करता है। शोभाराम जब अपने घर का पंखा बनाने के लिए रिंकू से कहता है, करीब दोपहर के वक्त रिंकू शोभाराम के घर पे पहुंचता है। लेकिन जब पंखा बनाने के लिए उसके घर पे पहुंचता है और जब पहली बार उसकी पत्नी रागिनी को देखता है तो रागिनी की खूबसूरती देख रिंकू पहली नज़र में उसे अपना दिल दे बैठता है। रिंकू काफ़ी सोचने पे मजबूर हो जाता है कि शोभाराम की पत्नी इतनी खूबसूरत कैसे हो सकती है। दरअसल रागिनी की खूबसूरती देख रिंकू को अपने आंखों पे यकीन ही नहीं होता है। पहली नज़र में रिंकू रागिनी की खूबसूरती देख अपनी नीयत खराब कर लेता है। जब पंखा बनाने के लिए जाता है, इधर उधर की बातें भी उससे करता है। उसके बाद से रिंकू अक्सर अब रागिनी के घर पे जाना शुरू कर देता है। जब बार बार उसके घर पे जाता है तो रागिनी भी रिंकू से देवर भाभी का रिश्ता बना लेती है। जैसे ही दोनों के बीच में देवर भाभी का रिश्ता हो जाता है, रिंकू जब रागिनी के घर पे जाता है, अब रागिनी से काफ़ी हद तक हंसी मजाक भी करता है। लेकिन अब रिंकू रागिनी के घर पे तभी जाता है जब शोभाराम अपने घर पे नहीं होता है। हंसी मजाक में कुछ ऐसी बातें कहता है जिसे सुनकर रागिनी को भी समझने में देर नहीं लगता है कि रिंकू उसे पसंद करने लगा है। दरअसल कहीं ना कहीं रागिनी भी रिंकू को पसंद करने लगी थी। हंसी मजाक करते करते आखिरकार रागिनी और रिंकू के बीच में अवैध संबंध शुरू हो जाता है। एक बार जब ये सिलसिला शुरू होता है, उसके बाद से कभी थमने का नाम ही नहीं लेता है। लगभग दो सालों तक ये सिलसिला चलता है, लेकिन इस बात की जानकारी शोभाराम को कभी नहीं मालूम चलता है। लेकिन जब पड़ोसियों को थोड़ा सा शक हो जाता है, आखिरकार एक दिन शोभाराम का दोस्त इस बात की जानकारी उसे दे देता है। कहता है कि जब तुम घर पे नहीं होते हो, अक्सर रिंकू तुम्हारे घर पे जाता है। जैसे ही शोभाराम का दोस्त इस तरह की बातें उससे कहता है, इसे सुनकर के शोभाराम को भी थोड़ा सा शक हो जाता है। जब अपने घर पे आता है, इस बारे में अपनी पत्नी से पूछताछ करता है, लेकिन रागिनी भी अपनी तिरिया चरित्र दिखाते हुए अपने पति से एकदम से झूठ बोल देती है। कहती है कि गांव के लोग सब झूठ बोल रहे हैं।
शोभाराम जो अपनी पत्नी से बेइंतहा मोहब्बत करता था, इसीलिए अपनी पत्नी के बातों पर यकीन कर जाता है। लेकिन एक दिन शोभाराम जब काम पर जाता है, दोपहर के वक्त ही अपने घर पे पहुंच जाता है और जैसे ही अपने घर पे पहुंचता है, रिंकू और रागिनी को आपत्तिजनक स्थिति में देख लेता है। इधर रिंकू जैसे ही अपने सामने शोभाराम को देखता है, वहां से भाग खड़ा होता है। उस दिन शोभाराम अपनी पत्नी को काफ़ी फटकार लगाता है, उसे समझाता भी है। रागिनी भी तुरंत ही अपने पति का पैर पकड़ लेती है और अपनी गलतियों की माफ़ी मांग लेती है। कहती है कि आइंदा से मुझसे ऐसी कोई गलती नहीं होगी। शोभाराम भी अपनी पत्नी पे भरोसा कर लेता है। शोभाराम तो अपनी पत्नी पे भरोसा कर लेता है, लेकिन इसके बावजूद भी रागिनी रिंकू से बातचीत करना बंद नहीं करती है, बल्कि अब जब रिंकू को अपने घर पे बुलाती है तो काफ़ी सतर्कता बरतती है। इसके बावजूद भी दोनों मुलाकात करते हैं, पर जैसे ही कुछ दिन का और समय गुजरता है, एक दिन शोभाराम फिर से अपने ही घर के अंदर दोनों को आपत्तिजनक स्थिति में देख लेता है। शोभाराम जब अपनी पत्नी को दूसरी बार पकड़ता है, उसकी बुरी तरीके से पिटाई करता है और उसके बाद से अपनी पत्नी के ऊपर नज़र रखना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से अब रागिनी और रिंकू का मुलाकात नहीं हो पाता है। हालांकि शोभाराम जब अपने घर पे चला जाता है, इधर रागिनी की बड़ी बेटी भी लगभग आठ साल की हो जाती है, उसकी बच्ची भी थोड़ी बहुत समझदार हो जाती है, जिसकी वजह से अब रागिनी चाह कर भी रिंकू से मुलाकात नहीं कर पाती है। इसीलिए रागिनी अपनी बेटी को अपने मायके भेज देती है। पर जैसे ही कुछ दिन का और समय गुजरता है, शोभाराम का पिता की भी मौत हो जाती है, जिसकी वजह से अब शोभाराम की घर की जिम्मेदारी पूरी तरीके से उसके ऊपर आ जाती है। शोभाराम अब दिन भर मेहनत करने लगता है, पर जैसे ही कुछ महीने का और समय गुजरता है, रागिनी अपनी तीसरी बच्चे को जन्म देती है। रागिनी की तीसरी बेटी जब इस दुनिया में आती है, उसे देख करके शोभाराम को लगता है कि शायद ये मेरी बेटी नहीं है। शोभाराम के दिमाग में बैठ जाता है कि ये लड़की हो ना हो रिंकू की ही है, इसलिए अब शोभाराम भी अपने पत्नी से नफरत करने लगता है। दरअसल रागिनी भी भरोसे के लायक थी ही नहीं। उसके पति के इतने समझाने के बावजूद भी रागिनी रिंकू से मिलना जुलना बंद नहीं करती है। 14 जून 2023 के शाम के वक्त शोभाराम हर रोज के तरह जब ड्यूटी से अपने घर पे पहुंचता है, खाना वाना खाकर सो जाता है। शोभाराम जब अपने घर के बरामदे में सो जाता है, रागिनी भी अपनी बेटी को लेकर कमरे के अंदर सोने चली जाती है। बेड पर जाकर सोती तो है, लेकिन रागिनी की आंखों में नींद ही नहीं आती है। दरअसल उसे रिंकू की याद सताने लगती है, क्योंकि रिंकू और रागिनी का मुलाकात लगभग एक महीना हो चुका था। जब उसके आंखों में नींद नहीं आती है, रात्रि के करीब 11 बजे के आसपास रागिनी रिंकू के नंबर पर फ़ोन करती है और उससे मिलने के लिए अपने घर पे ही बुला लेती है।
इधर रिंकू जब करीब रात्रि के 11 बजे के आसपास रागिनी के घर पे पहुंचता है, रागिनी रिंकू को लेकर के सीधे छत पे चली जाती है और छत पर जाकर दोनों एक दूसरे के साथ संबंध बनाने लगते हैं। करीब 12 बजे के आसपास जब शोभाराम के आँख खुलती है, जा कर के अपने कमरे में देखता है उसकी बेटी अकेले बेड पे सो रही थी। पूरे घर में अपनी पत्नी की हर जगहों पर तलाश करता है। जब रागिनी उसे कहीं नहीं दिखाई देती है, शोभाराम को लगता है कि शायद उसकी पत्नी छत पे होगी, इसीलिए बिना कोई शोर शराबा किए हुए चुपके से छत पे पहुंच जाता है। शोभाराम जैसे ही छत पे पहुंचता है, अपनी पत्नी और रिंकू को संबंध बनाते हुए देख लेता है। जैसे इस तरह की नज़ारा देखता है, शोभाराम इस प्रकार से गुस्से में आ जाता है कि उस दिन उसका सब्र का बांध टूट जाता है। शोभाराम अपने छत से ही एक ईंट उठा करके लाता है और रिंकू के सर पे काफ़ी जोर से वार कर देता है, जिसकी वजह से रिंकू का सर फट जाता है और उसके सर से काफ़ी मात्रा में खून बहने लगता है। रागिनी जैसे ही अपने सामने रिंकू को इस अवस्था में देखती है, अपने पति से झगड़ने लगती है। शोभाराम उसी ईंट से अपनी पत्नी के भी सर पे वार कर देता है और फिर उस ईंट से दोनों के सर पे एक पर एक कई बार वार करता है, जिसकी वजह से दोनों की घटनास्थल पे ही मौत हो जाती है। उसके बाद से शोभाराम दोनों की डेड बॉडी के बगल में ही बैठकर काफ़ी देर तक सोच विचार करते रहता है। काफ़ी सोच विचार करने के बाद आखिरकार शोभाराम नज़दीकी थाने में फ़ोन करता है और पुलिस वालों से कहता है कि साहब, मैंने दो लोगों की हत्या कर दिया है और दोनों की डेड बॉडी मेरे घर पे ही पड़ा है। वाकई में शोभाराम जब ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताता है, पुलिस शोभाराम के ही तहरीर पे उसे अपने कस्टडी में ले लेती है। 16 जून 2023 को उसे जिला अदालत में पेश करती है, जहां से उसे जेल भेज दिया जाता है। फिलहाल शोभाराम के तीनों बच्चे अपने नाना नानी के पास रह रहे हैं। दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।